Good morning students, welcome to this video from H B Kapadia group of schools. Hindi साहित्य में लेखन के विविध रूप हैं, जैसे पत्र लेखन, कहानी लेखन, डायरी लेखन, अनुलेखन, श्रुत लेखन, निबंध लेखन। तो आज हम निबंध लेखन यानी कि निबंध कैसे लिखा जाता है वह सीखेंगे। निबंध किसे कहते हैं? अच्छी तरह से बंधे हुए लेखन को निबंध कहा जाता है। जब कोई विषय कल्पना या निजी अनुभव के आधार पर लिखा जाता है तो वह निबंध कहलाता है। जैसे किसी त्यौहार के विषय पर हम निबंध लिखते हैं तो हम हमारा अनुभव शब्दों में लिखते हैं, वह निबंध कहलाता है। निबंध लिखने के कुछ नियम हैं। तो पहला नियम है कि निबंध लिखने से पहले उसके विषय को अच्छी तरह से सोच लें। किसी भी विषय पर हमें निबंध लिखना है, वह त्यौहार है या कोई महान वैज्ञानिक है, कोई नेता है, किसी भी विषय पर, तो पहले हमें उस विषय के बारे में अच्छी तरह से सोच लेना चाहिए। अब निबंध का दूसरा नियम है, विषय के अनुरूप अपनी भाषा और शैली का उपयोग करें। जिस विषय पर हमें लिखना हो उसके अनुरूप ही हमारी भाषा और शैली होनी चाहिए। तीसरा नियम है, निबंध को तीन भागों में बांटिए। तीन भाग यानी कौन से भाग? तो पहला, निबंध के विषय का परिचय दीजिए, मतलब कि जब हमें कोई भी निबंध लिखना हो तो प्रस्तावना लिखनी चाहिए। पहले किस विषय पर हम निबंध लिखते हैं तो उस विषय का प्रस्तावना के रूप में परिचय देना चाहिए। दूसरा है, विषय को विस्तार से लिखिए। जो दूसरा परिच्छेद हम लिखते हैं वह जो भी हमारा विषय है उस पर आधारित होना चाहिए। निबंध के विषय से संबंधित सही और पूरी जानकारी हमें विस्तार से लिखनी चाहिए। अब तीसरा परिच्छेद होगा समापन का। निबंध लिखने के बाद अंत में उपसंहार के रूप में उसका समापन करना चाहिए। इस तरह तीन भागों में बांटकर निबंध को लिखा जाता है। चौथा नियम है, निबंध लिखते समय हर नई बात के लिए नया अनुच्छेद लिखिए। यानी कि हम कोई भी निबंध लिखते हैं तो उसकी प्रस्तावना, बाद में मुख्य विषय पर उससे जुड़ी हुई कथाएँ या उसकी विशेषताएँ, जो भी लिखना हो, हर एक नई बात के लिए निबंध में नया अनुच्छेद होना चाहिए। पांचवा और अंतिम नियम है, ज़रूरत पड़ने पर निबंध में हमें मुहावरों या कविताओं का प्रयोग करना चाहिए। यानी कि हमारा विषय ऐसा है तो उस पर आधारित उसे अच्छी तरह से प्रस्तुत करने के लिए हम उसमें मुहावरे या किसी कविता का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे हमारा निबंध और अच्छी तरह से प्रस्तुत हो सके।
ये पांच थे निबंध लिखने के नियम। इन पांचों नियमों को ध्यान में रखकर हमें निबंध लिखना चाहिए। तो आज हम इन पांचों नियमों के आधार पर रक्षाबंधन त्यौहार की चर्चा करेंगे। बच्चों, आपको हर एक त्यौहार पसंद है, जैसे दीपावली, होली, मकर संक्रांति, जन्माष्टमी, नवरात्रि, गणेश चतुर्थी आदि। इनमें से कुछ त्यौहार सामाजिक त्यौहार हैं, कुछ धार्मिक। हमारे देश में राष्ट्रीय त्यौहार भी मनाए जाते हैं, जैसे पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी। तो आज हम रक्षाबंधन के विषय पर निबंध लिखेंगे। अभी यह त्यौहार हमने मनाया है, हम सब जानते हैं कि कैसे मनाया जाता है, कब आता है, लेकिन हमारे इन अनुभव को हमें शब्दों में लिखना है। निबंध लिखने के पांचों नियमों को ध्यान में रखकर हम रक्षाबंधन त्यौहार के निबंध की चर्चा करेंगे कि कैसे निबंध लिखा जाता है, उसकी प्रस्तावना, उसका मुख्य विषय, उसके साथ जुड़ी हुई कथाएं तथा किस तरह से मनाया जाता है, यह सारी बातों की हम चर्चा करेंगे। निबंध का पहला परिच्छेद जो प्रस्तावना के रूप में हम लिखेंगे, तो पहले परिच्छेद में हम प्रस्तावना लिखेंगे कि हमारे देश में अनेक त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे रक्षाबंधन, दीपावली, होली, मकर संक्रांति, जन्माष्टमी, नवरात्रि, गणेश चतुर्थी आदि। इन सभी त्योहारों में रक्षाबंधन हिंदुओं का पवित्र एवं महत्वपूर्ण त्यौहार है। तो यह पहला परिच्छेद जो प्रस्तावना हुई। इस प्रकार किसी भी विषय पर निबंध लिखने से शुरुआत में, प्रारंभ में प्रस्तावना लिखनी चाहिए। प्रस्तावना लिखने के बाद हमें उसके मुख्य विषय पर दूसरा परिच्छेद लिखना चाहिए। अब दूसरा परिच्छेद है, रक्षाबंधन का त्यौहार सावन यानी श्रावण महीने की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इसे राखी या श्रावणी भी कहते हैं। रक्षाबंधन भाई बहन के पवित्र प्रेम का त्यौहार है। राखी के धागे मन में स्नेह और आत्मीयता जगाते हैं। तो यह था रक्षाबंधन के त्यौहार का दूसरा परिच्छेद। अब हम उसके तीसरे परिच्छेद को समझेंगे। तीसरा परिच्छेद है रक्षाबंधन के त्यौहार के साथ जुड़ी हुई कथा है। तो रक्षाबंधन के त्यौहार के साथ दो कथाएं जुड़ी हुई हैं। पहली कथा है कि रक्षाबंधन के त्यौहार के पीछे जो प्रचलित कथा है उसमें एक बार मेवाड़ पर बहादुर शाह ने हमला कर दिया।
तब मेवाड़ की रानी कर्मावती ने दिल्ली के बादशाह हुमायूं को राखी भेजकर अपना भाई माना। राखी मिलते ही हुमायूं कर्मावती की रक्षा के लिए दौड़ पड़ा। यहाँ चित्र में भी दिखाई देता है कि रानी कर्मावती है और जो दूसरा चित्र है वह हुमायूं का है। जैसे ही हुमायूं को राखी मिलती है तो राखी का संबंध निभाने के लिए वह अपनी सेना के साथ कर्मावती की रक्षा के लिए मेवाड़ पहुँच जाता है। यहाँ पर कर्मावती मेवाड़ की रानी जो हिंदू रानी थी और हुमायूं मुस्लिम राजा थे। तो यह कथा हिंदू मुस्लिम की एकता का भी प्रतीक है। रक्षाबंधन के साथ जुड़ी हुई दूसरी कथा है, भगवान विष्णु ने इस दिन यानी रक्षाबंधन पूर्णिमा के दिन बलि राजा का घमंड चूर चूर कर दिया था। इसलिए गुजरात में रक्षाबंधन को बलेव भी कहते हैं। महाराष्ट्र में यह त्यौहार नारियली पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। चित्र में दिखाई देता है कि भगवान विष्णु ने वामन का अवतार लिया था और राजा बलि के घमंड को चूर चूर कर दिया था। बलि राजा को घमंड था कि उसके समान कोई महान नहीं है। तब वामन अवतार लेकर विष्णु भगवान ने उसके पास तीन पाँव जमीन मांगी थी। इन तीन पाँव में एक पाँव में पूरा आसमान, दूसरे पाँव में धरती और तीसरा पाँव चित्र में हम दिखाई देता है हमें कि बलि राजा के मस्तक पर रखा था। तब जाकर बलि राजा को अपनी गलती का एहसास हुआ और उनका घमंड चूर चूर हो गया। माना जाता है कि तब से यह रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। महाराष्ट्र में नारियली पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। महाराष्ट्र के लोग नारियल से इस पूर्णिमा के दिन पूजा करते हैं और नारियली पूर्णिमा का त्यौहार मनाते हैं। तो ये थी रक्षाबंधन के त्यौहार के साथ जुड़ी हुई कथाएं। अब रक्षाबंधन का त्यौहार कैसे मनाया जाता है? तो रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर भाई बहन का स्नेह निखर उठता है। रक्षाबंधन के दिन बहन अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है। राखी भाई बहन के पवित्र प्रेम का प्रतीक है। बहन अपने भाई की मंगल कामना करती है। राखी बांधकर बहन अपनी रक्षा का भार भाई को सौंपती है। इस दिन भाई अपनी बहन को उपहार यानी कि भेंट देता है। रक्षाबंधन के दिन भाई बहन अपने बचपन की यादों में खो जाते हैं।
तो ये था रक्षाबंधन के त्यौहार का तीसरा परिच्छेद कि कैसे मनाते हैं। भाई बहन के पवित्र प्रेम का प्रतीक है राखी और बहन भाई की कलाई पर राखी बांधती है, भाई उसे भेंट देता है। इस तरह से खुशी से यह त्यौहार मनाया जाता है। इससे संबंधित चित्रों से भी ये सारी बातें स्पष्ट हो जाती है। अब आगे का परिच्छेद है। रक्षाबंधन के दिन हर घर में खुशियों के फूल महक उठते हैं। हर घर में पकवान बनते हैं, पकवान यानी मिठाइयाँ बनती हैं। समग्र भारत में यह त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन हर नगर और गांव में बड़ी चहल पहल रहती है। जनेऊ पहनने वाले लोग इस दिन जनेऊ बदलते हैं। तो यहाँ पर चौथा परिच्छेद पूर्ण हुआ, जो रक्षाबंधन के त्यौहार की विशेषताओं की जानकारी देता है। चित्र में भी स्पष्ट दिखाई देता है कि जो जनेऊ पहनते हैं वह जनेऊ बदलते हैं, घर में पकवान बनते हैं। यह सारी बातें चित्र से अधिक स्पष्ट होती है। अब है आगे का परिचय। रक्षाबंधन के त्यौहार में महंगी राखी का नहीं, परंतु भाई बहन के स्नेह और आत्मीयता का महत्व है। सचमुच रक्षाबंधन पारिवारिक एवं सामाजिक एकता का प्रतीक है। राखी हमारे देश का अनोखा त्यौहार है। यह रक्षाबंधन के त्यौहार के निबंध का अंतिम परिच्छेद है। यह कहने का तात्पर्य यह है कि रक्षाबंधन के त्यौहार में महंगी राखी का नहीं, परंतु भाई बहन के प्रेम का महत्व है। हम देखते हैं कि बाज़ार में एक से एक बढ़िया कीमती राखियाँ मिलती हैं, लेकिन कीमत का नहीं तो भाई बहन के स्नेह का महत्व है। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर हमारा यह जो निबंध था रक्षाबंधन का, वह पूर्ण होता है। तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और कोई भी निबंध लिखना है तो जो पांच नियम मैंने बताए हैं उस नियम को ध्यान में रखकर आपको निबंध लिखना है। तो जैसे कि प्रस्तावना, मुख्य विषय, उससे जुड़ी हुई कथाएं, त्यौहार को कैसे मनाते हैं और अंत में उपसंहार के रूप में फिर उसका समापन करना है। तब जाके आप अच्छी तरह से निबंध लिख सकेंगे। इस वीडियो को ध्यान से दो बार देखना, बाद में समझकर सी डब्ल्यू में अच्छी तरह से सुंदर अक्षर में पीडीएफ में से इस निबंध को लिखना है। Thank you.